नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं Divine Rajasthan चैनल पर। मैं हूं घनश्याम शर्मा और आज हम जा रहे हैं दोस्तों विश्व प्रसिद्ध डिग्गी कल्याण के मंदिर में, जो कि स्थित है राजस्थान के टोंक शहर में और विष्णु जी का अवतार इन्हें माना जाता है। Diggi क्षेत्र में इनकी स्थापना हुई है। तो जो एन एस एच बारह है, जो जयपुर भीलवाड़ा हाईवे है, वहीं पर ये स्थित है। नुक्कड़ नामक एक चौराहे से हम आगे बढ़ते हैं और डिग्गी कल्याण की धाम पर पहुंचते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, काफ़ी बेहतरीन विकास कार्य यहाँ पर इन दिनों में किए गए हैं। अच्छी रोडें, सड़कें चौड़ी और इसके साथ साथ जो है स्ट्रीट लाइट्स और काफ़ी अन्य व्यवस्थाएं भी यहाँ पर की गई है। दोस्तों ये मंदिर लगभग 800 से भी अधिक साल पुराना माना जाता है और कहा जाता है कि Diggi देश के जो राजा हैं Diggi, उनका उर्वशी जो है, जिसे कि इंद्र द्वारा निकाल दिया गया था, उस पर मन मोहित हो गया था और उसके बाद एक भयंकर युद्ध की कहानी इंद्र और Diggi के बीच में देखी गई। बहुत लंबा युद्ध चला और उसके बाद में जो है यहाँ पर भगवान ने सपने में उनको मूर्ति दिखाई और उस मूर्ति की प्रतिष्ठा स्थापना इस क्षेत्र में की गई है। तो कहानी इससे जुड़ी हुई है और लोगों की धार्मिक आस्था इस क्षेत्र में है। यहाँ तक कि स्वयं जो पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे हैं, वे भी कई बार इस मंदिर में गई हैं और यहाँ पर उन्होंने पूजा आराधना की है। तो एक यात्रा भी यहाँ पर निकलती है दोस्तों श्रावण मास में। तो श्रावण मास में एक बहुत ही बेहतरीन यात्रा जयपुर से निकलती है और लाखों की संख्या में जो है श्रद्धालु यहाँ पहुँचते हैं। तो जो बस स्टैंड है मेन, वहीं पर एक इसका गेट है जहाँ से इसकी शुरुआत होती है और गेट से आप जैसे ही अंदर घुसते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, घुसने के साथ ही आप एक मार्केट देखते हैं दोनों तरफ। और ये मार्केट यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं इनके लिए काफ़ी उपयोगी है, क्योंकि आसपास कोई बड़ा टाउन नहीं है। जो दूसरा दूर, जो इसके बाद बड़ा टाउन है वो 17-18 किलोमीटर दूर मालपुरा है। तो आसपास के क्षेत्र के जो बहुत से गांव हैं, 50-60 गांव, उनके लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से उनकी जो है जो रोज़मर्रा की जो ज़रूरत की चीज़ें हैं वो यहाँ से खरीद पाते हैं, चाहे वो फिर कपड़े हों, चाहे खिलौने हों, कोई विभिन्न प्रकार के औजार हों या कुछ और चीज़। तो विभिन्न, कई लोगों की रोज़गार का भी यहाँ पर साधन है। जैसा कि आप दोनों तरफ देख पा रहे हैं, बहुत सी दुकानें हैं। वर्तमान में सरकार ने यहाँ पर छाया की व्यवस्था भी की है। तो चलिए ले चलता हूँ मैं आपको डिग्गी कल्याण के मंदिर के और दर्शन कराता हूँ यहाँ के जो भव्य मंदिर है उसका। तो ये देख सकते हैं आप, ये मुख्य द्वार है जहाँ पर बहुत छाया की व्यवस्था की गई है। चौकोर आकार में बाहर दालान है जिसमें विभिन्न प्रकार के श्रद्धालु भक्त आप देख सकते हैं बैठे हुए। और पूरे चारों तरफ यहाँ पर कोटा स्टोन का अभी फर्श किया हुआ है। बहुत ही कलात्मक रूप से ये बना हुआ मंदिर है। दोनों तरफ आप देख सकते हैं अभी भी जो पुराने ढांचे में ही जो दुकानें हैं वे बनी हुई हैं, जैसे कि बर्तनों की, प्रसाद की और विभिन्न सामान की दुकानें, जिनसे कि लोग अक्सर सामान खरीदते रहते हैं। तो कहीं ना कहीं मंदिर अर्थव्यवस्था में बहुत इंपॉर्टेंट थे और इसीलिए ये मंदिर भी अपने आप में महत्व रखता है।
तो भगवान विष्णु का अवतार इन्हें माना जाता है और स्थानीय लोगों में खासकर काफ़ी परंपरा है। तो मखाने और जो जिनको हम बोलते हैं, जो मखाने होते हैं छोटे छोटे सफ़ेद सफ़ेद आपने देखे होंगे मीठे मीठे, और उसके साथ साथ भूंगड़े या चने जो होते हैं, सिके हुए चने, इनका प्रसाद भगवान को यहाँ पर चढ़ाया जाता है। काफ़ी कलात्मक छत को यहाँ पर रंग रोगन किया गया है और संगमरमर का बना हुआ यह मंदिर काफ़ी पुराना मंदिर है। तो टोंक जिले का एक बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर इसको माना जाता है। एकमात्र मंदिर जो प्रसिद्ध है, इसके दरवाजे चांदी के हैं और यहाँ तक कि जो फर्श है उसमें भी चांदी के सिक्के यहाँ पर गाड़े गए हैं। सामने घुसते ही जो है पहले एक स्तंभ है जिस पर गरुड़, जो कि भगवान विष्णु का वाहन माना जाता है, गरुड़ एक स्तंभ पर आसीन और जैसा मैं बता रहा था सिक्के, तो ये देखिए फर्श में आज भी ये सिक्के वैसे के वैसे गड़े हुए हैं। तो दोनों तरफ मंदिर के दोनों तरफ जो है दालान है जहाँ पर पुजारियों आदि के रहने की व्यवस्था की गई है। कुछ दानपात्र यहाँ पर शुरुआत में रखे गए हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और मुख्य द्वार जो देखते हैं बहुत ही कलात्मकता के साथ बेल बूटों की सजावट है। बहुत सी दासियां यहाँ पर दरवाजे पर बनाई गई है और ऊपर की ओर उड़ती हुई अप्सराओं को इसमें दर्शाया गया है। अंदर वाले गेट पर एक और गणेश जी जबकि दूसरी ओर हनुमान जी के चित्र यहाँ पर बने हुए हैं, मूर्तियां बनी हुई है। यहाँ से अंदर घुसने के साथ ही आप दोनों तरफ भी कलात्मक संगमरमर की कलाकारी देख सकते हैं और ऊपर दो जो सेवक हैं भगवान के, वे दोनों खंभों पर इस तरह से कलाकृत किए गए हैं जैसे कि वो भगवान की सेवा में झुके हुए हों। इसके बाद में दोस्तों अंदर का प्रांगण आ जाता है, गर्भगृह से बाहर का जो हिस्सा है, तो प्रदक्षिणा पथ भी यहाँ पर पूरा है। ये देखिए छत पर जो है बहुत ही अच्छी कलाकारी अलग अलग रंगों के माध्यम से की गई है, बहुत ही डिज़ाइन में बनाई गई है इसको, ताकि देखने वाले का पहली बार में ही जो है मन मोह जाता है। इसके बाद में जो पूरा क्षेत्र है वो थोड़ा कंजस्टेड जरूर है, लेकिन फिर भी मंदिर में काफ़ी श्रद्धालुओं की भीड़ रहती है और खासकर श्रावण मास में तो आप देखेंगे यदि कभी यात्रा देखने का मौका मिले तो बहुत ही ज़्यादा मात्रा में जो लोग हैं यहाँ पर दर्शन के लिए आते हैं। तो यहाँ पर ये पूरा का पूरा जो मंदिर है बहुत ही बेहतरीन संगमरमर से बनाया, जिसके फर्श पर सफ़ेद और काले जो पत्थर है संगमरमर के, मार्बल के, उनके द्वारा जो है इसको फर्श को निर्मित किया गया है। चलिए प्रदक्षिणा पथ को मैं आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हैं बहुत सी मूर्तियां, पुराने समय की मूर्तियां यहाँ पर हैं। और ये देखिए किस तरह से दो देवी और देवताओं के आपस में मूर्तियां, तो कहीं ना कहीं जो पुरानी शैली है, गुर्जर प्रतिहार शैली तक के जो पत्थर है वैसे पत्थरों का यहाँ पर जो है अंकन किया गया है। पूरे के पूरे मंदिर जो है वाकई में एक अद्भुत जो स्थापत्य कला श्रेणी है उसका दर्शन हमें यहाँ पर करवाता है। तो ये है मंदिर का गर्भगृह, जिसके बाहर का शिखर मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो पूरा का पूरा जो है एक विशेष पत्थर से ये निर्मित है, जिस पर काले पत्थर की निर्मित जो है चारों तरफ देवी देवताओं की मूर्तियों का अंकन यहाँ पर किया गया है। तो शिव, विष्णु और लक्ष्मी की जो मूर्तियाँ हैं दोनों तीनों तरफ यहाँ पर बनाई गई है भगवान की, और काफ़ी अच्छी तरह से ये बनी है। हालांकि अभी धीरे धीरे ये नष्ट, थोड़ा सा इनका जो रूप है कम हो चुका है, लेकिन जो कलात्मकता है वो आज भी वैसी है। ये देखिए ये शिखर जिस पर काफ़ी बड़ी मात्रा में देवी देवताओं की मूर्तियां हैं, हालांकि जाल की वजह से क्लियर दिख नहीं रहा है, लेकिन बहुत ही ऊंचा जो है इसका शिखर बनाया गया है। विमान जो है इसका क्षेत्र है वो बनाया गया है।
और अब मैं मुख्य द्वार की आपको बात करूं तो मुख्य द्वार पर कलात्मक बेल बूटों से सज्जा की गई है, जैसे कि स्वर्णिम आभा देने वाली। यहाँ के पुजारी सदैव चौबीस घंटे यहाँ पर उपस्थित रहते हैं और जब शाम शाम को आरती होती है उसके बाद ही वे यहाँ से जाते हैं। मंदिर में भगवान की बहुत ही सुंदर प्रतिमा, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, बिल्कुल सामने आप देखिए, ये है भगवान श्री डिग्गी कल्याण जी की प्रतिमा। तो बिल्कुल सामने मैं आपको ये दिखा रहा हूँ प्रतिमा, ये देखिए वो दोस्तों, भगवान की प्रतिमा संगमरमर निर्मित है और ये एक खड़ी मुद्रा में है जिसमें भगवान चतुर्भुज रूप में दर्शन दे रहे हैं। भगवान की जो ठोड़ी है उसमें एक हीरा भी लगा हुआ है, तो इस हीरे की जो आभा है वो मूल गेट जो हम जो गेट है वहाँ से भी दिखाई देती है। तो यह है दोस्तों Diggi Kalyan ji mandir, उन्हीं की कथा के बारे में भी यहाँ लिखा हुआ है। तो कथा के साथ आपको छोड़े चलता हूँ और मिलेंगे अगले वीडियो में एक बार फिर से एक और नए स्थल के साथ में। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।